Toh iss video हम Taste करने वाले हैं Gud Gum को, जो देखा गया था शार्क टैंक इंडिया में भी। तो यहाँ पे इन्होंने हाईलाइट किया है, वेजिटेरियन प्रोडक्ट है, प्लास्टिक फ्री है, यहाँ पे इन्होंने हाईलाइट किया, बताता हूँ इसके बारे में। तो मोस्ट ऑफ the gums जो है, च्युइंग गम जो मार्केट में अवेलेबल है वो प्लास्टिक से बने होते हैं, ये बात मुझे भी अभी पता चली, यहाँ पे आप देख सकते हो। और जो अल्टरनेटिव्स है उसमें हमारा ये Gud Gum भी आता है, जो कि अच्छी बात है, जो गूगल हमें खुद से बता रहा है। तो यस, मैक्सिमम च्युइंग गम में जो आपको प्लास्टिक देखने मिलता है, जो हमें इस Gud Gum में देखने नहीं मिलता, यहाँ पे इन्होंने हाईलाइट भी किया, आप देख सकते हो, जो कि अच्छी बात है। चारकोल प्लस स्प्रेमिंट फ्लेवर आपको जो इस च्युइंगम में देखने मिलता है, नेचुरल च्युइंगम है। 21 ग्राम का नेट कंटेंट है, 15 पीसेस है और Price है इसकी 99 रुपीज़। तो एक च्युइंगम पड़ा आपको साढ़े छः रुपये का। तो देखते हैं ये वर्थ है या फिर नहीं, या फिर कैसे। तो बात करते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स की, लेकिन ये इसके इंग्रेडिएंट्स इसके पीछे छुपे हैं नहीं, इसके इंग्रेडिएंट्स विजिबल है, न्यूट्रिशन फैक्ट्स छुपे, तो इंग्रेडिएंट्स यहाँ पे आप देख लीजिए। स्वीटनर वगैरह आपको देखने मिलता है जो स्टीविया बेस्ड है, आ, ये गम बेस्ड है जो नेचुरल है, मिंट फ्लेवर है, वेजिटेबल ग्लिसरीन, पेपरमिंट ऑयल, ये सारे इसके इंग्रेडिएंट्स है। मैक्सिमम नेचुरल इन्होंने रखे हैं। ये इनका F S S A I licence number है। न्यूट्रिशन फैक्ट्स आपको इसे ओपन करते दिखा देता हूँ। और बात करते कुछ हाईलाइट्स की। वीगन है, 100% प्लास्टिक फ्री, शुगर फ्री है, जो कि अच्छी बात है। और ये प्लास्टिक से बना हुआ नहीं, वो भी यहाँ पे इन्होंने लिखा है। मैन्युफैक्चरिंग डेट है, बेस्ट बिफोर है। तो इसकी जो शेल्फ लाइफ आपको देखने मिलती है बेसिकली वो 1 ईयर की देखने मिलती है from date of manufacturing. Cool and dry place में रखना है आपको इसे, अवॉइड फ्रॉम डायरेक्ट सनलाइट। और अभी इसे ओपन यहाँ से करते हैं, फुल स्टोरी ये मुझे कुछ समझ नहीं आया, तो यहाँ से इसे जो है निकल गया। और kudos for saving 21 gram of chewing gum plastic, we partner with recyclers to offset our packaging plastic, make the hashtag good move. तो ये स्टोरी इसके बारे में यहाँ पे इन्होंने लिखा है। तो ये रहे इसके nutrition facts as per 100 gram दिए हैं। और मैन्युफैक्चरर की बात करें तो मैन्युफैक्चरर है एंड मार्केटर सेम है, Puraforma Foods Private Ltd, Bangalore में इनका ऑफिस है, इनका ये एड्रेस है, इनका ये customer care number, mail ID, question queries होगी तो यहाँ पे आपको इन्हें कांटेक्ट करना है। और इनका लाइसेंस नंबर तो आपको पहले ही मैंने दिखा दिया। तो चलिए अब हम जो है इस, तो इस तरह से जो हमें ये पीसेस देखने मिलते हैं गम के, इस Gud Gum के। और यहाँ पे कुछ डिस्पोज करने के लिए च्युइंगम को इन्होंने ये छोटे पेपर दिए हैं। यही काम होगा, और क्या हो सकता है इनका काम। तो उस और कुछ काम के लिए दे तो मुझे नीचे कमेंट में बता दीजिए, मुझे तो पता नहीं। तो चलिए अब इसे Taste करते हैं। और इन्होंने लिखा है, यहाँ पे हाईलाइट किया है, इसकी आपको बेस्ट Taste आने के लिए इनको 30 सेकेंड के लिए आपके टंग पे, ज़बान पे जो है रखना है इसे चबाने से पहले। तो इसे 30 सेकेंड के लिए जो है अपने टंग पे मैं रखता हूँ, ज़बान पे रखता हूँ और वीडियो पॉज करता हूँ और 30 सेकेंड बाद चबाना शुरू करके इसकी Taste आपको बताता हूँ। मैं डेली जो है हैप्पी डेंट खाता हूँ एज अ माउथ फ्रेशनर वगैरह आप कह सकते हो। हैप्पी डेंट पता है आपको कैसे मिंटी स्मेल वगैरह देता है, रिफ्रेशमेंट वाली स्मेल देता है। तो इसलिए मैंने जो है ये स्प्रेमिंट प्लस चारकोल वाला जो है फ्लेवर खरीदा है। तो इसे 30 सेकेंड्स के लिए टंग के नीचे रखता हूँ, फिर जो है आपसे बात करता हूँ।
तो तीस सेकेंड से ज़्यादा जो है मैंने इसे टंग के नीचे रख के अभी चबा लिया है और कुछ इस तरह से जो है गम देखने मिलता है इसे चबाने के बाद। और बात करें, ज़्यादा स्टिकी नहीं है हैप्पीडेंट की तरह। मैं हैप्पीडेंट से इसलिए कंपेयर कर रहा हूँ क्योंकि हैप्पीडेंट जो है रेगुलरली जो है मैं कंज्यूम करता हूँ इसलिए, तो स्टिकी नहीं है। और एक रिफ्रेशमेंट एकदम ऐसी फ्रेश स्मेल जो आती है मुँह से, वैसे एकदम भर भर के नहीं आ रही है जो हैप्पीडेंट खाने पे आती है। और बहुत हल्की सी मुझे बस अपने माउथ में ही जो है रिफ्रेशमेंट वगैरह फील हो रही है। ये spearmint charcoal plus flavour feel हो रहा है, बट जैसे एकदम खुल के जो है इसकी ऐसे स्मेल या फिर रिफ्रेशमेंट ऐसे बाहर नहीं आ रही है जो हैप्पीडेंट या फिर जो बाकी एक रुपये वाले जो च्युइंगम है as a mouth freshener use करते वगैरह, वैसे टाइप की जो इसमें से भर भर के स्मेल नहीं आ रही, क्योंकि इसके नेचुरल इंग्रेडिएंट्स की वजह से वैसा होगा, पता नहीं मुझे एग्जैक्टली, बट वैसे टाइप की। और इसकी अभी जो है अभी एक दो मिनट हो गए मैं इसे च्यू कर रहा हूँ, तो एक दो मिनट के बाद जो इसका जो फ्लेवर है इन जो इन्होंने यहाँ पे बताया है वो फ्लेवर भी बहुत कम कम होते जा रहा है। मतलब हैप्पीडेंट का तो मैं दस पंद्रह मिनट चबाते रहता हूँ, उसका फ्लेवर वैसे बना रहता है, इसका फ्लेवर भी जो इतना बना नहीं रह रहा है, कुछ मिनटों में ही जो है ऐसा लग रहा है कि कुछ मैं ऐसी नेचुरल चीज़ मुंह में लेके चबा रहा हूँ वगैरह, ऐसा टाइप का कुछ लग रहा है मुझे। ऐसा लग नहीं रहा है कि ये charcoal plus spearmint flavour chewing gum में चबा रहा हूँ। तो ऐसे कुछ टाइप की जो मुझे इसकी Taste लगी और स्मेल वगैरह लगी, एक्सपीरियंस लगा जो आपके साथ मैंने शेयर किया। साढ़े छः रुपये की एक च्युइंगम है, धूप की तरह लगती है, अगरबत्ती वाला धूप लगता है ये, पर वैसे नहीं है। तो मैं हैप्पीडेंट इतना कंज्यूम नहीं करता हूँ, च्युइंगम में ज़्यादातर कंज्यूम नहीं करता हूँ, मेरे दांत जो है दुखने लगते हैं इसलिए। तो आप ज़्यादा मात्रा में च्युइंगम कंज्यूम करते होंगे और आपको अगर एनवायरनमेंट से ज़्यादा प्यार होगा तो आप डेफिनेटली इन्हें ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ये बायोडिग्रेडेबल है, जो प्लास्टिक बेस्ड च्युइंगम नहीं होते, तो ये एक बड़ा एडवांटेज है as compare to plastic based chewing gum. Otherwise साढ़े छः रुपये का एक च्युइंगम है, तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको एक रुपये वाला लेना है, साढ़े छः रुपये वाला लेना है। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को नीचे रेड बटन पर सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में।